हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप लोग जानते होगी, हम पूरा एक 26 जुलाई को जो आपका NEET का एग्जाम होने वाला है उसके रिगार्डिंग हम बहुत सारे शॉर्टकट्स एंड ट्रिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं और बहुत सारे क्वेश्चन को जो वेटेज वाइज है वो क्वेश्चन जो आपके यहाँ क्वेश्चन पूछे जाते हैं एंट्रेंस में, JEE में या NEET में, तो उसके रिगार्डिंग हम लोग बहुत सारे शॉर्ट ट्रिक्स इस्तेमाल कर रहे हैं। बहुत सारे शॉर्ट ट्रिक्स के बेसिस पे हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन करा रहे हैं, ठीक है। तो रैपिड फायर क्वेश्चन, जैसे कि आपको अगला कई पीछे के सारे सेशन आपने देखे होंगे, बहुत सारे हम लोगों ने क्वेश्चन किए, बहुत सारे प्रॉब्लम, बहुत सारे ट्रिक्स अपने इस्तेमाल कर रहे हैं कि वन बाई वन कैसे कैसे सिस्टम को कैसे कैसे हाइब्रिडेशन निकालते हैं, कैसे बॉन्ड ऑर्डर कैलकुलेट करते हैं, कैसे रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर का कैलकुलेशन कैसे करते हैं। तो हर एक चीज़ वन बाई वन हम लोग सीखते चले जा रहे हैं। तो आज हमारा एक नेक्स्ट टॉपिक है Degree of Unsaturation, या फिर इसको बोलते हैं index of hydrogen deficiency, या फिर इसको बोलते हैं अनसैचुरेशन इंडेक्स। कुछ भी बोलते हैं, हमसे उससे लेना देना नहीं है, बट इसको नॉर्मली DOU के नाम से भी शॉर्ट फॉर्म में कई बार आपको दिखेगा DOU, right, इस नाम से भी लिखा हुआ मिलेगा DO, right now DOU है ये, that is U for umbrella, degree of unsaturation इसको बोलते हैं actually, right now degree of unsaturation. अच्छा नहीं लग रहा दिखने में, इसको रब करो। शॉर्ट फॉर्म में इसको क्या बोलते हैं, DOU। अब अच्छा लग रहा है, हाँ अब अच्छा लग रहा है, ठीक है। इसको शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, DOU बोलते हैं, Degree of Unsaturation, ठीक है। क्या बोलते हैं उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ना चाहिए, बस आपको पहचानना है कि ऐसा कुछ होता है, ठीक है। तो अब इसके क्वेश्चन आते हैं तो सर हम Degree of Unsaturation क्यों कैलकुलेट करते हैं? हम किसी भी कंपाउंड में ये बता सकते हैं DOU से कि उसमें कितने पाई बॉन्ड होंगे, कितने रिंग बनेंगे, कितने ट्रिपल बॉन्ड होंगे, कितने रिंग प्लस ट्रिपल बॉन्ड होंगे, या कितने डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड का कॉन्जुगेशन होगा, या कितने triple bond triple bond double bond या डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड से रिंग, कैसे मतलब कैसा सिस्टम होगा, कैसा सिस्टम जनरेट होता है, आप उसको देख करके विद इन अ सेकंड आप बता सकते हो कि इसका Degree of Unsaturation कैसे होगा, और आइसोमर में आपकी काफ़ी हेल्प करेगा। तो आप वहाँ से ये भी बता सकते हो कि इस कंपाउंड के डेफिनेट कितने आइसोमर बनेंगे, जो कि नेक्स्ट सेशन में जो वीडियो में बनाने वाला हूँ कि कितने, how many calculate within a second isomer आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो किसी भी कंपाउंड को देख करके, वो नेक्स्ट सेशन में उसका वीडियो रिलीज करेंगे हम जरूर, ठीक है। लेकिन आज हम क्या सीखने वाले हैं, Degree of Unsaturation. तो चलिए first of all case one यहाँ पे लिखा हुआ, जैसे कि मान लो आपके पास कोई हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। आपके पास क्या है, नॉर्मल कोई हाइड्रोकार्बन है, आप एल्कीन हो सकता है, एल्काइन हो सकता है, या नॉर्मल एल्केन हो सकते हैं, कोई भी कंपाउंड हो सकता है। मान लीजिए मैंने कंपाउंड लिया C6H14, ठीक है, नॉर्मल हाइड्रोकार्बन मैंने ऐसे चूज किया विद इन, ऐसे ही नॉर्मली जनरली मैंने ऐसे C6H14 लिखा। अब इसका आपको बोला गया कि DOU निकालो, what is the DOU। देखो एक आपको जनरल मेथड मिल जाएगा, हर एक जगह आपको किताबों में मिल जाएगा। एक बहुत सिंपल सा मेथड है, C plus 1 minus H plus X minus N। दिखाई दे रहा है? सॉरी नहीं दिखाई दे रहा है, एक मिनट, ठीक है। इसको छोटा छोटा लिखते हैं तो आपको शायद दिखाई देगा। कैसे होता है, C plus 1 H plus X minus N divide by 2। ये नॉर्मल जनरल सा फार्मूला होता है। C माने होता है कार्बन, कार्बन में हम एक ऐड कर देते हैं, H माने होता है हाइड्रोजन, X का मतलब होता है halogen, halogen that is take it of chlorine, है ना, bromine, iodine, fluorine, and N is goes right now nitrogen, सब लोग जानते हैं, ठीक है। तो ये नॉर्मल dou होता है, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स, थोड़ा सा बड़ा मेथड है, थोड़ा टाइम कंज्यूम होता है क्योंकि कैलकुलेशन करना पड़ता है हमको यहाँ पे, बस बाकी कुछ नहीं। आप इससे भी आंसर सेम आने वाला है और जो मैं मेथड सिखाने वाला हूँ उससे भी आंसर सेम आने वाला है, दोनों से आंसर सेम ही आने वाले, चाहे आप इस मेथड को इस्तेमाल करो चाहे आप उस मेथड का इस्तेमाल करो जो मैं बताने वाला हूँ, राइट। तो नॉर्मल dou, ठीक है, तो dou आप इससे निकालोगे तब भी आपका उतना ही आने वाला है, और जो मैं मेथड सिखाने वाला हूँ जो कि स्पेशली आपको सीखना ही है, उसी के लिए तो आप आए हो, तो वो मैं बताने चल रहा हूँ, वो चीज़ आप ध्यान से देखो। करना क्या, सब में वही काम करना है। हाइड्रोकार्बन्स नॉर्मली मोनोवैलेंट या डाइवैलेंट आप जो भी सीखते हो उसमें हम जनरली यही काम करने वाले जो हम बार बार रिपीट करते हैं। जैसे कि आपके पास कोई भी हाइड्रोकार्बन होता है तो बहुत जनरल सा dou का फार्मूला होता है। मेरा जो फार्मूला है देखो यहाँ पे आप लोग कहीं जानते भी होंगे, saturated hydrocarbon minus unsaturated hydrocarbon divide by 2, right. Saturated hydrocarbon में से आपको अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के नंबर्स को घटा करके that is a divide by 2 कर देना, ठीक है। ये क्या मतलब, इसका सिनेरियो क्या, आप क्या बताना चाहते हो? देखो जैसे कि यहाँ पे कोई भी कंपाउंड आपको दिया गया, कोई हाइड्रोकार्बन आपको दिया जाए, तो first of all you will compare this compound CnH2n + 2। Class 11th या 10th में भी ये जनरल सा फार्मूला बताया जाता है कि ये नॉर्मली एल्केन का फार्मूला है। किसका फार्मूला है? एल्केन, आप सबको पता होना चाहिए। CnH2n + 2 normal alkane का फार्मूला है, ठीक है। तो आप जो भी कंपाउंड बनाओ आप इसी से इसको कंपेयर कर लो। अब मैंने जैसे इसका कंपेयर करता हूँ तो इससे अगर मैं कंपाउंड को डिजाइन करूँ तो क्या बनेगा, एन की वैल्यू क्या यहाँ पे कितनी है, यहाँ पे देखो 6 है, तो सी के नीचे मैंने क्या लिखा 6 H 2 N, N का मतलब नंबर ऑफ कार्बन जितना आप यूज किए, कितने यूज किए मैंने सर 6 यूज करे प्लस 2, तो कितना आ जाएगा C6H14, ठीक है। 6 2 12 प्लस 2 14, सर वही वही सेम सेम आ गया, ये तो कोइंसिडेंट था कि दोनों सेम आ गए, ठीक है। अब मान लो आपने क्या किया, दोनों एल्केन इस्तेमाल किए, राइट, दोनों एल्केन इस्तेमाल किए। अब जो यहाँ पे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ये क्या है सैचुरेटेड, सैचुरेटेड का मतलब होता है जिसमें सारे सिंगल बॉन्ड कनेक्टेड हो, ऐसे हाइड्रोकार्बन जिसमें सारे सिंगल बॉन्ड कनेक्टेड हो उनको सैचुरेटेड बोलते हैं। अनसैचुरेटेड मतलब होता है तो उसमें डबल बॉन्ड आ गया होगा या ट्रिपल बॉन्ड या दोनों आ गए होंगे, उसको अनसैचुरेटेड बोलते हैं। नॉर्मल लैंग्वेज है, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कितने सर इसमें अभी भी 14 ही है। अनसैचुरेशन जो आपको कंपाउंड दिया गया, मतलब जैसे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन मैंने इसका एल्केन से कंपेयर किया तो एक जनरल सा फार्मूला बना ये। अब वो कोइंसिडेंट था कि ये फार्मूला ये फार्मूला दोनों सेम हो गए, मैंने ऐसा क्वेश्चन डिजाइन किया। अब ये तुमने क्या किया, इसको एल्केन से कंपेयर किया, कौन से एल्केन से, कार्बन के 6 नंबर वाले से, ठीक है। मैंने एक जनरल सा फार्मूला कार्बन के 6 नंबर से किया, इसका एक जनरल फार्मूला बनाया एल्केन में C6H2n + 2 वाला फार्मूला लगा के, ठीक है। अभी मैं और 2-3 एग्जाम्पल कराऊंगा तो ज्यादा क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप यहाँ पे देखो, ये कंपाउंड था, ये चूज किया मैंने, क्या किया, कार्बन से मतलब है हमें कार्बन से एल्केन के साथ कंपेयर करना है। एल्केन का मतलब समझते हो, नॉर्मल जिसमें सब सिंगल बॉन्डेड होते हैं उनसे कंपेयर करना है। हमने यहाँ पे एक फार्मूला बनाया, क्या पता वो जो फार्मूला बनाने वाला है वो डबल बॉन्ड वाला दे दे या ट्रिपल बॉन्ड वाला दे दे, तब आपको पता चल जाएगा कि कैसे क्या करना वाले हैं, ठीक है। अभी पहले इसको देखिए, C6H14 है, 14 अपने पास सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जो था, ये जो फार्मूला नया बनाया हमने उसमें भी 14 that is hydrogen, right. आप यहाँ पे देखो कि 14 हाइड्रोजन, यहाँ भी कितने 14 हाइड्रोजन, और डिवाइड बाई 2 करोगे तो ये कितनी वैल्यू आ गई 0।
जीरो का मतलब जिस dou का वैल्यू जीरो आ जाए, इसका मतलब समझ लो ना तो उसमें डबल बॉन्ड होगा, ना तो उसमें ट्रिपल बॉन्ड होगा, ना ही कोई रिंग होने वाला है, ठीक है। जीरो का मतलब ये होता है ना तो उसमें कोई डबल बॉन्ड होने वाला है, ना ही उसमें कोई ट्रिपल बॉन्ड होने वाला है, ना ही उसमें कोई रिंग होने वाला है। ये चीज आपके दिमाग में फीड होनी चाहिए। तो यानी कैसे बनेगा सर, नॉर्मल स्ट्रक्चर होगा, आप डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन आइसोमर खींचते चले जाइए, वो भी मैं डिस्कस करूंगा कैसे खींचते हैं। जैसे C6H14, इसका मुझे dou चाहिए था, बाकी कुछ नहीं चाहिए था, मुझे किसी में कोई इंटरेस्ट नहीं था, हमें इसका dou चाहिए था। वो कितना आ गया सर, जीरो। ये क्या हेल्प करता है, ये बताता है कि ये जो दिया गया कंपाउंड है ना तो इसमें डबल बॉन्ड है ना तो इसमें ट्रिपल बॉन्ड है, ये चीज क्लियर हो गया। और ना तो रिंग भी नहीं है इसमें, ठीक है। तो यानी कि रिंग में नहीं है तो नॉर्मल एक कंपाउंड बनेगा। नॉर्मली आप जैसे डिजाइन करते हो, नॉर्मल हेक्सेन बना सकते हो, ठीक है, 2 मिथाइल पेंटेन बना सकते हो, या 3 मिथाइल पेंटेन बना सकते हो, या 4 कार्बन के साथ बना सकते हो, या 3 कार्बन के साथ बना सकते हो। वो अलग अलग कॉम्बिनेशन होते हैं, आप उसको डिजाइन कर सकते हो, वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। फिलहाल भी आप, मैं यहाँ पे dou सिखा रहा हूँ, तो आप केवल dou सीखिए, ठीक है। इसका dou कितना आ गया, आपने जीरो निकाल दिया। जीरो का मतलब कितना होता है सर, डबल जीरो का मतलब होता है सारे सिंगल बॉन्डेड होंगे, जितने भी कंपाउंड इसके आप डिजाइन करने वाले, जितने भी आइसोमर खींचोगे वो सब सिंगल बॉन्डेड होंगे। यहाँ पे ना तो डबल बॉन्ड होगा, ना तो ट्रिपल बॉन्ड होगा, ना तो रिंग होगा। अच्छा, ये आपने एक कंपाउंड बताया, दूसरा कोई कंपाउंड लिख के बताओ फटाफट, उसको भी देखिए जरा विद इन ए सेकंड। जैसे आप प्रैक्टिस करोगे आपको थोड़ा सा यहाँ टाइम कंज्यूम हो रहा है because यहाँ पे कंपेयर करना पड़ता है, लेकिन जैसे ही आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी ना, आप विद इन ए सेकंड calculation कर लोगे। जैसे मान लीजिए मैंने दूसरा कोई कंपाउंड लिखा, ये कंपाउंड लिखा, ठीक है, C4H8, कितना dB होगा। अब इसका सर एल्केन फार्मूला C4 होता है, अब 4 में 2 से मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, 4 2 जा 8, 4 2 जा 8, 8 प्लस 2 कितना होता है 10। ये इसका जनरल फार्मूला, ये इसका एल्केन सैचुरेटेड वाला फार्मूला है। कैसे बनाया, यहाँ कार्बन 4 था, मैंने कार्बन 4 को ही लेके चला, इसको कैसे किससे कंपेयर किया पता है, इससे CnH2n + 2, right. यहाँ पे कार्बन कितना था 4, ये हाइड्रोजन कितने आ जाएंगे, कैलकुलेशन सिंपल मैथमेटिक्स है, 10 आ गया। अब इन दोनों को डिफरेंस लेते हैं ना, 10 में से 8 जाएगा कितना आएगा 2, और 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा तो इसका मतलब क्या आ गया 1, ठीक है। अब 1 का क्या मतलब होता है, पहले dU कितना आया था 0, 0 का मतलब क्या होता है, ना तो डबल बॉन्ड होगा, ना तो ट्रिपल बॉन्ड होगा, ना तो उसमें रिंग होगी। 1 का मतलब क्या होगा, या फिर उसमें एक रिंग होने वाली है, 1 का मतलब होता है या फिर उस कंपाउंड में एक रिंग होगी, या फिर उसमें एक डबल बॉन्ड होगा, ठीक है, या फिर उसमें एक रिंग होगी, या फिर उसमें एक डबल बॉन्ड होगा। सॉल्व हो गया। उसका dU कितना आया सर, 1 आया। 1 का मतलब क्या होता है, तो एक रिंग होगी सिंपली, या फिर आपके पास क्या होगा, एक डबल बॉन्ड होगा। बना के देख लेना, C4H square, ये ऐसा कंपाउंड बन सकता है, ठीक है। आ गया रिंग, और जो दूसरा कंपाउंड बन सकता है उसमें एक डबल बॉन्ड लगा दो सर, ये बन गया। आप डिफरेंट डिफरेंट इसके IPC वाले स्ट्रक्चर खींच सकते हो, आप डबल बॉन्ड यहाँ लगाओ, फिर उसके बाद यहाँ भी लगा दोगे तो उसके नाम चेंज हो जाएंगे, ठीक है। तो अलग अलग आप इसके स्ट्रक्चर्स बना सकते हो, ठीक है, 3 कार्बन वाले भी बना सकते हो। तो इस तरह से dU निकलता है विद इन अ सेकंड। आप थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स क्या है, कॉम्प्लेक्स नहीं होना चाहिए, बहुत आसान है, आपको केवल एल्केन से कंपेयर करना है। आप थोड़ा सा 3 बार 4 बार 5 बार करोगे ना तो फट से आप इसका जनरल फार्मूला खींचोगे और 10 को 8 से माइनस कर दोगे और 2 से डिवाइड कर दोगे। 2 बहुत अच्छा टर्मिनोलॉजी है, हाइब्रिडेशन में 2 का बहुत इंपॉर्टेंस था। हाँ, हर एक चीज़ 2 ही से डिवाइड होती थी, यहाँ भी सर आप 2 ही सिखा रहे हो, 2 से डिवाइड करना है, तो 2 का बहुत इंपॉर्टेंस है एक्चुअली।
एल्केन के फार्मूले में भी 2 आता है, ठीक है। तो विद इन अ सेकेंड आप कैलकुलेशन कर सकते हो किसी भी जनरल हाइड्रोकार्बन का। अच्छा ठीक है, मान लो जो आपने हाइड्रोकार्बन का सिखाया, ठीक है। अब जैसे मान लो जनरली ऐसे नहीं आते, मैं अभी भी आपको क्वेश्चन बताऊंगा, नॉर्मल बेसिक है, बहुत ही बेसिक है। मान लो आपके पास दिया गया C60, चलो अब बताओ सर इसका फार्मूला क्या होता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। C60 का DOU कैसे होगा? बहुत सिंपल है सर, कुछ नहीं करना है। आपने क्या सिखाया हमको कि इसका एल्केन वाला फार्मूला बताओ। एल्केन वाला फार्मूला कैसे होता है सर? C10H कितना आएगा? 122। किसी को एतराज नहीं होना चाहिए, ठीक है। कैसे किया सर? 2 × 60 + 2, यही फार्मूला होता है ना, CnH2n + 2। N की वैल्यू कितनी है? 60। कहाँ से लाया? यहाँ से लाया। 6 2 जा कितना हो गया? 120। 120 में 2 जोड़ोगे कितना आएगा? 122 आएगा। अब यहाँ भी शॉर्टकट आ जाएगा, ठीक है। अगर C60 होगा तो इसका DB कितना होना चाहिए, कैसे होगा सर? 120, 122 है, अब 122 है, यहाँ हाइड्रोजन कितना है सर? 0। यहाँ हाइड्रोजन कितना है? 0। तो 122 में से 0 घटाओगे, डिवाइड बाई 2 करोगे तो कितना आ जाएगा? 61। इसकी DOU की वैल्यू कितनी है? 61। कितनी DO की वैल्यू है? 61। विद इन अ सेकंड आपने निकाल लिया। अब यहां से पता है, अगर मैं लिखूं यहाँ पे C75, इसकी DO कितनी होगी सर? 76 होगी। अगर मैं लिखूं यहाँ पे C80, तो इसकी DO कितनी होगी सर? C81 होगी। अगर मैं कंपाउंड लिखूं CN, कितना लिखूं? CN लिखूं, तो इसका DO कितना होगा सर? CN + 1। आगे ट्रिक समझ गए होगे कि जब कभी आपका नंबर हाइड्रोजन जीरो हो जाए, अगर कभी हाइड्रोजन के नंबर आपके जीरो हो जाते हैं, इस तरह के DO आप सोच नहीं सकते, लेकिन ऐसे हो सकता है, ठीक है। अगर आपके हाइड्रोजन के नंबर जीरो हो जाए तो DO कितनी होती है सर? जितना कार्बन होता है उसमें एक ऐड कर दो, ये भी मैंने यहाँ कर दिया, ठीक है। यहाँ हाइड्रोजन नहीं है, हाइड्रोजन जीरो है, यहाँ पे एन क्या है, कार्बन के नंबर कितने एन, तो सी में जितना नंबर होता है ना, जितने कार्बन के नंबर है उसमें एक ऐड कर दो, तो विद इन अ सेकंड आपका क्या आ गया? DU आ गया। अगर हाइड्रोजन आपके जीरो है तो DU कैसे निकालोगे, वो भी क्वेश्चन आ सकता है। आप क्या करो, देखो मैंने 80 लिखा, 81 लिखा, यहाँ 75 लिखा, यहाँ 76 लिखा, यहाँ 60 था, यहाँ 61 आ गया। कैलकुलेट। इस तरह से हम DU आराम से निकाल सकते हैं। ये भी आपका एक शॉर्ट ट्रिक्स है कि अगर कभी हाइड्रोजन गायब कर दिया जाए किसी कंपाउंड में से, C60 हुआ, C70 हुआ, C80 हुआ, C90 हुआ, या कुछ और बना दिया, C360 हुआ, मान लो ऐसा कुछ ग्रेफाइट या फ्लोरीन के बहुत सारे डेरिवेटिव एलोट्रॉप्स खींच दिया उसने, तो बोला कि उसका DU निकालो, तो कैसे करोगे, तो बस ऐसे कर देंगे, ठीक है। तो ये भी आपका एक शॉर्ट ट्रिक्स था हाइड्रोकार्बन के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आप अलग अलग तरह के डिफरेंट नंबर ऑफ हाइड्रोकार्बन के स्ट्रक्चर्स आप खींच सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप विद इन अ सेकेंड में कैलकुलेट कर सकते हो। ऐसे ट्रिपल बॉन्ड का भी कर सकते हैं। ये मैंने आपको डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड, अब मान लो कोई ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो उसका कैसे करेंगे। मान लो मैंने लिखा C2H2, right, इसका DB निकालना है सर। पहले इसका जनरल फार्मूला आप बना लो, कितना आएगा, दिखाई दे रहा है, एक सेकंड ना, देखिए यहाँ पे 2 है, यहाँ पे 2 2 जा 4 + 2 6, ये देखिए इसका जनरल फार्मूला हुआ। 6 में से 2, जनरल हाइड्रोकार्बन कैसे निकालते हैं, 6 में से 2 माइनस करोगे कितना आएगा, 4 आएगा। 6 माइनस 2, 4 2 6 माइनस 2 का कितना आएगा, 4 आएगा, डिवाइड बाई 2 कितना आएगा, 2, 2 आ गया।
C2H2 सही है, कुछ गड़बड़ लग रहा है, C2H2, right. इसका डीबी जनरल फार्मूला होगा 2 2 4 प्लस 2 6 आएगा, 6 में से 2 जाएगा 4, 4 को 2 से डिवाइड करेंगे 2 आ जाएगा, राइट। तो 2 का मतलब होता है कि आपके पास क्या आ जाएगा, एक आ जाएगा, ठीक है। क्या आ सकता है आपके पास, एक ट्रिपल बॉन्ड। हमेशा देखिए ट्रिपल बॉन्ड की जो डीबी होती है वो हमेशा कितनी होती है, 2 होती है। अब एक चीज अब मैं आपको बता देना चाहता हूँ, अगर कहीं डबल बॉन्ड आपको दिखाई दे ना, डबल बॉन्ड, तो उसका डीबी कितना होता है सर, हमेशा 1 होता है। उसका डीबी डीओई और डीबी कितना होता है, या डबल बॉन्ड इक्विवेलेंट बोलते हैं, या फिर डीओई बोलो, Degree of Unsaturation कुछ भी बोलो, यूआई बोलो, ठीक है, अनसैचुरेटेड इंडेक्स या index of hydrogen deficiency भी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हैं, बोलने में कुछ नहीं रखा, ठीक है। अगर डबल बॉन्ड आता है तो आपका डीबी कितना होगा, 1 होगा। अगर आपके पास ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो उसकी डीबी कितनी होगी, 2 होगी। अगर आपके पास रिंग आ जाए तो रिंग की डीबी कितनी होती है सर, 1 होती है, ठीक है। ये आपको क्यों बताया अभी पता चल जाएगा आपको, मैं थोड़ी देर पहले बताऊंगा कि ये मैंने क्यों बताया, ठीक है। तो इस तरह से आप डीबी निकाल सकते हो, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड का मतलब है 2 डीबी, डबल बॉन्ड का मतलब होता है 1 डीबी, और रिंग का मतलब होता है 1 डीबी, यानी एक अनसैचुरेशन आया, यहाँ पे भी एक आया, यहाँ पे 2 अनसैचुरेशन आए, राइट। तो इस तरह से आप कैलकुलेशन कर सकते हो किसी भी हाइड्रोकार्बन या किसी भी, अगर नॉर्मल हाइड्रोकार्बन दिया जिसमें डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, तो आप उसका डीओ निकाल सकते हो। जिसमें हाइड्रोजन गायब है उसका भी डीओ निकाल सकते हो, ठीक है। Degree of Unsaturation उसमें कितना है वो भी आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हो। हालांकि ये बेसिक था। अच्छा, तो नॉर्मल क्वेश्चन बनते कैसे हैं नॉर्मली, उस पर चले आते हैं। चलो फिगर वाले क्वेश्चन, तो अगला जो केस हम देखेंगे फिगर वाला, ठीक है। तो फिगर वाले में जैसे मान लो अभी आपको मैं सिखा देता हूँ कैसे नॉर्मली बेसिक से चलेंगे और फटाफट फटाफट हम एडवांस पे पहुंच जाएंगे, ठीक है। कैसे, मान लो मैंने यहाँ पे लिखा एक जनरल सा कंपाउंड है, आपको पता है बेंजीन, राइट। यहाँ पे कंपाउंड बनाया मैंने, बनाया एक जनरल फार्मूला बनाया बेंजीन, ठीक है, ये बनाया। इसका डीयू निकालना है, फिगर के देख के बता दो, फिगर को देख के बताना होता है कि इसका डीयू कितना आएगा। सर इसका डीयू आएगा 4। कैसे, एक डबल बॉन्ड का डीयू कितना होता है सर, 1 होता है, तो 3 डबल बॉन्ड के कितने होंगे, 3 होंगे। एक रिंग भी तो बना है यहाँ पे, यहाँ पे क्या बना है ध्यान से देखो, यहाँ पे एक रिंग बना हुआ है, रिंग की नहीं बना हुआ है ना, तो एक रिंग बना हुआ है और 3 डबल बॉन्ड, तो 3 डबल बॉन्ड का डीबी कितना होता है 3, और एक रिंग बना है तो टोटल डीबी कितनी हो गई 4। कितनी डीबी हो गई 4। इस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं, इस तरह से फिगर को देख करके आप बता सकते हो कि कितनी इसकी डीबी होगी। इसका डीबी कितना होगा सर, 1 होगा। कितना डीबी होगा, 1। इसका डीबी कितना होगा सर, 2 होगा। कैसे पता, एक डबल बॉन्ड एक रिंग है। अच्छा इसका डीबी कितना होगा, ठीक है, ये कंपाउंड मैंने डिजाइन किया। अगर आप देखोगे ये बेंजीन का ही डेरिवेटिव आइसोमेरिक फॉर्म है, लेकिन ये अनस्टेबल होता है, स्टेबल होता है थोड़ा ज्यादा, because देखोगे उतने ही डीबी आने वाली है, 1 2 3 और 3 प्लस 1 क्या हो गया 4, ठीक है। बेंजीन के देखो 4 नंबर इसका भी था, यहाँ पे इस तरह फॉर्म में था, लेकिन यहाँ पे कैसे हुआ इस फॉर्म में। तो विद इन अ सेकंड आप कैलकुलेट कर सकते हो। फिगर कैसे क्वेश्चन पूछ सकता है, एक फिगर ये बनाएगा, एक फिगर ये बनाएगा, कोई एक अगला फिगर मैं बना दूं, ऐसा कंपाउंड चूज करने वाला हूँ जिसका डीबी फिर से 4 आने वाला। देखो मैं बना देता हूँ, ये 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6, राइट, 1 1 बन गया डीबी। देखो एक डीबी इससे आएगी, एक डीबी इससे आएगी, इससे कितनी आएगी 2, सर 4 हो गए। बेंजीन जैसा आपने क्रिएट कर दिया। तो ऐसा बना के स्ट्रक्चर पूछ सकता था, पूछ सकता है कि कितने कंपाउंड का DU 4 है, आपको स्ट्रक्चर दे देगा। अच्छा ऐसा भी बना सकता था वो, कैसे बना सकता था सर? ऐसे, जैसे मान लो मैंने ये डिजाइन किया, ऐसे भी कर सकता था, ऐसे कर सकता था, बिल्कुल कर सकता था। देखो 1 2 3 4 5 6 और डीबी कितना है, अभी भी 4 ही है। तो ऐसा भी कंपाउंड तुम्हें बना के पूछ सकता था कि सर कितने कंपाउंड के डीबी 4 है या इन इन कंपाउंड का डीबी कितना है। तो फिगर देख के आप डिजाइन कर सकते हो। अगर आपको वो कैलकुलेशन पता है कि एक रिंग से एक डीबी आती है, एक डबल बॉन्ड से एक आता है, ट्रिपल बॉन्ड से 2 आता है, तो विद इन ए सेकंड आप कैलकुलेट कर सकते हो। अब मैं आपको थोड़ा सा एडवांस लेवल पे आता हूँ, विद इन ए सेकंड आप कैलकुलेट कर लोगे। अब देखो थोड़ा सा एडवांस है। अब जरा जैसे मैंने जब नंबर ऑफ रेजोनेंस पढ़ा रहे थे आपको, तो नंबर ऑफ रेजोनेंस में बड़े अजीब अजीब कंपाउंड खींच रखे थे। तो अगर मैंने वैसा कंपाउंड बनाना स्टार्ट किया तो उसकी डीबी कैसे निकालेंगे, 2-3 एग्जाम्पल मैं करा देता हूँ। मान लीजिए मैंने एक कंपाउंड ड्रॉ किया ऐसा, ठीक है, that is naphthalene, जैसे कि ये डिजाइन हुआ, ठीक है। तो what is the dB goes right now, 3 3 2 5, 1 2 3 4 5, 5 double bond है, यानी 5 डबल बॉन्ड है, यानी 5 डबल बॉन्ड से एक डबल बॉन्ड से एक डीबी आती है, तो 5 डबल बॉन्ड से कितने डीबी आएगी, 1 आई, ओ सॉरी एक एक आएगी, that is total 5 आएगी। कितने रिंग बने हुए सर, 2, तो 2 रिंग से कितना आएगा, 2, यानी 5 2 कितना हो गया, 7, यानी टोटल डीबी कितनी हो गई, 7। कैलकुलेशन हो गया, कितना ईजी था। आप देखो अगला स्ट्रक्चर अगर मैं खींच दूं, देखो यहाँ पे this one कितनी डीबी आएगी सर, कितने डबल बॉन्ड है, 1 2 3 4 5 6 7, 7 डबल बॉन्ड है, 3 रिंग है, कितने आ गए 10। देख लेना सही से कैलकुलेशन करना, कहीं गलत ना हो जाए। 1 2 3 4 5 6 7, 7 आएगा और 3 रिंग है, तो 3 एक एक रिंग से एक एक डबल एक एक डीबी आएगी, और 3 डबल बॉन्ड से कितना आएगा, टोटल कितने हैं, 7 डबल बॉन्ड है, 7 डबल बॉन्ड मतलब 7 ही डीबी आने वाली, तो 7 + 3 टोटल डीबी कितनी आएगी, 10। ऐसे आप पायरिन का डिजाइन कर सकते हो, आप जितना बड़ा कंपाउंड हो उतने बड़े एनुलिन्स को डिजाइन करके आप डी उसका निकाल सकते हो, ठीक है। बेहद आसान है, आप रिंग को देखो और विद इन अ सेकंड आप कैलकुलेट करके बता सकते हो कि कितनी डीयू आने वाली है किसी भी कंपाउंड की। अच्छा सर जरा और एक एग्जांपल दो, जरा एडवांस लेवल पे चलते हैं, जरा अच्छा वाला एग्जांपल करते हैं। तो वहां पे मैं पूछता हूं कि कितनी डीवी आएगी, ठीक है। जैसे मान लो एक क्वेश्चन मैंने डिजाइन किया, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मैंने मान लो एक क्वेश्चन डिजाइन किया, ऐसा कुछ है, एक क्वेश्चन ये है, मैंने एक क्वेश्चन डिजाइन किया, अब इसका आपको डीवी बताना है, ठीक है। ठीक है, मान लो मैंने ऐसा क्वेश्चन लिखा and this goes right now, ठीक है, एंड राइट ये है, ऐसा कुछ कंपाउंड बना है, आपको इसका डीवी बताना है। सर बता सकते हैं, बता सकते हो, बताओ, काउंट करोगे सर, 3 3 यहाँ डबल बॉन्ड आएंगे, 3 यहाँ आएंगे, टोटल कितना हो गया, 6 हो गए, और 3 रिंग हो गए, 3 रिंग का मतलब कितना हो गया, 1 2 3, तो 3 3 सॉरी हाँ 3 3 3, ये आएगा 3 3 6 हो गए, 3 रिंग का 3। बाकी कहाँ से डीबी निकलेगा? बाकी आप ऐसे फटाफट करके आप क्वेश्चन लिख देते हो बहुत आसानी से, लेकिन ऐसा नहीं है। आप किसी भी क्वेश्चन को ध्यान से देखो तो उसको देखो क्या डीबी और निकल सकती है। हाँ बिल्कुल निकल जाएगी इस क्वेश्चन में। जरा इस कंपाउंड को ध्यान से देखो, इसको, इसको एंड इसको बहुत ही करीब से देखोगे। अगर इसको देखोगे ना तो इसमें एक डीबी आएगी। क्यों सर ऐसा बोल रहे हो? क्योंकि जब ये स्ट्रक्चर एक्सपैंड होता है ना तो ऐसे डिजाइन होता है, पता है, ऐसे। ये कार्बोक्सिलिक एसिड है एक्चुअली, ये ऐसे डिजाइन होता है, पता चला। ये भी कंपाउंड अगर आप डिजाइन करोगे ना तो आपको कैसा दिखेगा, ऐसा। तो डबल बॉन्ड आएगी नहीं आएगी एक एक, यानी एक एक डीबी यहां से आएगी कि नहीं आएगी? 6 + 3, एक डीबी यहां से आया, एक डीबी यहां से आया। सर इनकी भी बात कर लो आप। सी साइनाइड है, साइनाइड कैसे बनता है पता है? ऐसे। तो एक ट्रिपल बॉन्ड से कितने डीबी आती है? 2, तो यहाँ 2 और ऐड होगा। इस तरह से डीबी एडवांस लेवल पे क्वेश्चन इस तरह से डिजाइन होते हैं। आपको स्ट्रक्चर बना के दे दिया जाएगा, कंडेंस फॉर्म ऐसे नॉर्मली लिखा है, लेकिन आपको लगेगा कि यहाँ डीबी है ही नहीं। एक्चुअली डीबी होता है, आपको अगर फिगर पता है तो आप फिगर ड्रॉ करोगे और उससे आप क्या करोगे, डीबी निकाल लोगे, क्योंकि यहाँ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन के साथ कनेक्टेड है तो एक डीबी होता है, क्योंकि डबल बॉन्ड आया ना। अब ये जरूरी नहीं है कि डबल बॉन्ड कार्बन कार्बन बीच होना, डबल बॉन्ड किसी के बीच में बनाओ, डीबी हमेशा 1 ही आएगी अगर डबल बॉन्ड है उसमें तो, ठीक है। तो इसका डीबी 1 आएगा, यहाँ से डीबी 1 आएगा, यहाँ ट्रिपल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड की डीबी कितनी होती है? 2। तो मैंने सबको जोड़ दिया, ठीक है। 6 3 9 10 11 12 13, that is what's DB 13। इसकी डीबी कितनी गई? 13, 13 ही आएगा ना, बस ऐड कर लेना, ठीक है। 3 3 6 3 9 1 10 11 12 13, ठीक है, 13 आ गई। इस तरह से क्वेश्चन को हम क्या करते हैं, फिगर से देख करके बता सकते हैं कि कितनी किसकी डीबी आएगी। इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन है और आप उसको क्वेश्चन को डिजाइन करिए खुद से और कुछ खुद से करते रहिए। जैसे मान लो एक कंपाउंड में डिजाइन कर रहा हूँ, ये खुद से आप करना ट्राई करना कि इसका डीबी कितना आएगा, राइट। तो मैं एक क्वेश्चन बना दे रहा हूँ और फिगर ही एक्चुअली, तो फिगर से आपको दिख के पता चलना चाहिए कि कैसे डीबी निकालेंगे इस कंपाउंड का, ठीक है। तो बहुत आसान है, आप एक बार दो बार तीन बार प्रैक्टिस करोगे तो विद इन अ सेकंड ये भी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, ठीक है। अगर मैं मान लो एक क्वेश्चन है, ये तुम्हारा आपका होमवर्क है, ये आपको खुद से करना है, राइट। तो ये कैसे डिजाइन, मैंने मान लो एक कंपाउंड बनाया, राइट now this one, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने एक कंपाउंड बनाया यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है, ऐसा कुछ लिखा हुआ है, राइट। ये आपको खुद से सर्च करना है कि इसका डीबी कितना आएगा, राइट। ये क्वेश्चन है। अच्छा, इसको थोड़ा सा मैं सही से लिख दूँ एक्चुअली, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा, ठीक है। इसका आपको डीबी निकालना है। ये अजीब सा कंपाउंड लिखा हुआ है, आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आप घर पे बैठ जाना, सारे चीज़ों को समझ लेना अच्छे से, तो आप इसका क्या करना, आराम से बैठ के डीबी निकालना, राइट। हाँ, नेक्स्ट सेशन में इसका आंसर जरूर बता दूंगा, या आप कमेंट बॉक्स में जाकर इसका आंसर लिख देना, ठीक है। तो इसका आपको डीबी निकालना है, आपका होमवर्क है। अच्छा, दूसरे तरह से कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अगला क्वेश्चन की बात में डिस्कस कर लेते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। आपको कई अलग अलग तरह के स्ट्रक्चर्स दिए जाएंगे और उसकी आपको डीबी पूछ ली जाएगी। मान लो बहुत फेमस कंपाउंड है और अलग अलग कंपाउंड, उसी में ट्रिक काम करता है। मान लो मैंने एक क्यूबेन स्ट्रक्चर डिजाइन किया, राइट, एक स्ट्रक्चर डिजाइन किया, ये क्यूबेन है, ठीक है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर डिजाइन किया, मान लो मैंने कुछ ऐसा डिजाइन किया, ऐसा कुछ स्ट्रक्चर डिजाइन किया। नेक्स्ट मान लो मैंने ये डिजाइन किया, ठीक है, ये ऐसा कुछ स्ट्रक्चर डिजाइन कर दिया मैंने, ठीक है। चलो बताओ डीबी, कार्बन कनेक्टेड है, हाइड्रोकार्बन है, नॉर्मल साइक्लिक कंपाउंड है, बताओ सर डीबी कितनी होगी। बहुत आसान है, जब इस तरह का कभी स्ट्रक्चर दिखे तो जितने उसके फेस होते हैं ना, जितने उसके फेस होते हैं उनमें से एन में से एक माइनस कर दो। सर ये तो मान लो तो आपका वो मेथड है, नहीं तो एक मेथड आप और इस्तेमाल कर सकते हो जो यूनिवर्सल ट्रूथ है, जो हमेशा सही आता है। कौन सा? C plus 1 minus H plus X minus N divide by 2। आप इससे करोगे तब भी आंसर सेम आएगा, और इससे करोगे तो विद इन सेकंड आंसर आएगा, ठीक है। बस इतना ही फर्क है, बाकी कुछ नहीं। टाइम बचेगा आपका, और यहाँ आप टाइम बचाने के लिए ही आए हो, बाकी कुछ नहीं। बाकी आप घर पे भी ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो डी कैसे कितने फेस होते हैं? एक क्यूब, एक कमरे में आप रहते हो उसमें कितने फेसेस होते हैं आपको सबको पता है, एक कमरे में 6 फेस होते हैं, तो 6 में से एक घटाओगे कितना आएगा डीबी? 5। इसकी what is the dB goes right now? 5। इसकी डीबी कितनी आएगी? 5। इसका डीबी कितना आएगा बताओ? मैं बताऊं, मैं काउंट कर दे रहा हूं, ठीक है। जरा देखो कितने फेस है, एक ट्रायंगल यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है, एक यहाँ पे है और एक पूरा स्क्वायर है। टोटल आपको फिगर दिखाई देंगे कितने टोटल, अगर 3D में इसको देखो सामने से तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, 1 2 3 4 5, टोटल कितने हैं? 5। 5 फेस हुए, 5 में से एक जाएगा कितना डीबी? 4 आया। इसका जरा ध्यान से देखो, प्रिज्मेन इसको बोलते हैं, एक कंपाउंड है प्रिज्मेन, नॉर्मली 3D structure है। तो प्रिज्म आपने फिजिक्स में पढ़ रखा होगा, प्रिज्म की जो प्रिज्म का फिगर बनता है वो अपने दिमाग में आप बनाओगे तो आपको वही फील आएगा। कितने फेसेस होते हैं टोटल? टोटल फेस कितने होते हैं? 5, ठीक है। आप काउंट करोगे यहाँ पे 3D figure है, that is 1 2 और इसका बैक साइड नीचे बॉटम साइड फेस और एक ये दो ट्राइंगल्स आमने सामने वाले, ठीक है। तो 3 2 5, 5 में से एक जाएगा कितना आएगा? 4, यानी कितने फेस आए इसके टोटल? टोटल डीबी कितने आए? 4। आप अगर ये कैलकुलेशन यहाँ से करते हो तो विद इन सेकंड निकल जाएगा, अदरवाइज आप ये फार्मूला इस्तेमाल कर सकते हो। सी में कार्बन जितने हो वो लिखना है आपको, हाइड्रोजन लिखने हैं, ना तो एक्स आया आपके पास ना तो एन, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे? जीरो हो जाएंगे, बस सिंपली, राइट। तो ये जैसे इसी का लिखने वाले हो तो ये कितना है, जितने फेस है C8H8, ठीक है, नॉर्मली ये आता है, ठीक है। आप ये उठा के पुट करोगे ना तो आपको यही कैलकुलेशन मिलेगा, आपकी डीबी कितनी आने वाली है? 5। आप इसको करके खुद से कैलकुलेट करिए तो आपका डीबी फिर से आ जाएगा, ठीक है। तो विद इन अ सेकंड आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हो बता दिया मैंने, n-1 कर देना, n का मतलब होता है नंबर ऑफ फेस, फेस में से एक घटा दो उसका डीबी कैलकुलेट हो जाएगा। बहुत आसान है, धड़ाधड़ धड़ाधड़ आप डीबी निकाल सकते हो, ठीक है। अगर सीखना है तो आप विद इन अ सेकंड बिना एक्सक्यूज बनाए चीज़ों को सीख सकते हो। क्या होगा, केवल प्रैक्टिस करना होगा, कंसिस्टेंसी लानी होगी, ठीक है। तो चीज़ बार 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 करने से ही आएगा, प्रैक्टिस से ही आप सीख पाओगे, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन कई बार आते हैं, कई बार हमसे गलत हो जाते हैं, क्यों? क्योंकि फोकस ही नहीं होता, फोकस आपका पता नहीं कहाँ रहता है। तो फोकस जब तक आप करके नहीं सीखोगे तब तक ये सारी चीज़ें ऐसे ही लगेंगे और कभी आप सीख नहीं पाओगे। तो प्रैक्टिस आप करते रहना, हर एक क्वेश्चन की आपको क्या करनी होती है, प्रैक्टिस करनी होती है, ठीक है। आपने इतने क्वेश्चन करा दिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कई और एडवांस लेवल पे पूछे जाते हैं जो JEE में जनरली पूछ लिए जाते हैं डीबी के साथ। तो कैसे? तो जैसे मैंने लास्ट हाइड्रोकार्बन बताया, उसके बाद आपको फिगर देख करके बता दिया कि कितने फिगर होंगे, फिगर से आप कैसे डीबी निकाल सकते हो। नेक्स्ट वन, अगर आपके पास मान लो कोई बाइवेलेंट कंपाउंड है तो उसका डीबी कैसे निकालेंगे। बाइवेलेंट में डबल बॉन्ड बनाने वाले, नॉर्मली आपके ऑक्सीजन कंपाउंड बहुत फेमस है, वही दिए जाते हैं। केस मान लो नेक्स्ट केस है, मान लो कोई केस है, पता नहीं कौन सा केस है, ठीक है। बाइवेलेंट कंपाउंड अगर आपके पास हो, ठीक है, बाइवैलेंट कंपाउंड हो आपके पास तो उसका DB कैसे निकालेंगे, ठीक है। अगर मान लो मैं एक कंपाउंड की बात कर लूँ, C3H6O, ऐसा कुछ कंपाउंड है, ठीक है, पता नहीं कौन सा कंपाउंड है, ऐसा कुछ है। अगर बाइवैलेंट कंपाउंड होता है ना तो कुछ नहीं करना होता है, आपके पास जो नंबर ऑफ ऑक्सीजन होते हैं या कुछ भी, उनको इग्नोर कर देना होता है। क्या करना होता है, सिंपली क्या करो, इग्नोर करो। इनको हटा दिया मैंने, ये लिखा इन भाई साहब को, इन भाई साहब को पहला फार्मूला लगाओ। पहला फार्मूला मैंने हाइड्रोकार्बन क्या बताया सर, कंपेयर करो, कंपेयर कैसे, CnH2n + 2, यही बोला था। क्या हुआ, यहाँ पे क्या लिखेंगे, 3, कितना आएगा, 3 2 जा 6, 6 + 2 कितना हो गया 8, 8 और 6 का डिफरेंस कितना होता है सर, 8 में से 6 आएगा 2, 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, कितना आएगा 1, 1 का मतलब या तो एक रिंग आएगी या फिर एक रिंग आएगा या फिर उसमें एक डबल बॉन्ड आ गया, सॉल्व हो गया। विद इन अ सेकंड आपने क्या किया, बाइवेलेंट कंपाउंड को सॉल्व कर दिया, ठीक है, with in a second. C3H6 था, मैं सारे क्वेश्चन नहीं लगाने वाला हूँ, अब आपको खुद से प्रैक्टिस करना होगा क्योंकि मैं सारे क्वेश्चन लगा देता हूँ, यही बड़ी बड़ी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है आपकी, क्योंकि आप देखते रहते हो बस। C3H6O था, इस तरह का बाइवेलेंट कंपाउंड है, ऑक्सीजन डबल बॉन्डिंग करता है, ठीक है। इसको क्या करना होता है, जो भी बाइवेलेंट कंपाउंड होता है ना उसको इग्नोर कर दो, इग्नोर कर दिया। अब C3H6 वैसे वैसे लिखा। अब इसका जनरल फार्मूला, फर्स्ट फार्मूला जो केस 1 बताया मैंने हाइड्रोकार्बन को, उससे कंपेयर कर लो। CnH2n + 2 करो फट से, C3 है, तुरंत अपने दिमाग में कैलकुलेशन करो, 3 2 जा 6 + 2 कितना हो गया 8, that is hydrocarbon saturated बनाना है। तो सैचुरेटेड में से जो तुम्हारा पहले वाला कंपाउंड के हाइड्रोजन थे उसको माइनस कर दो, 8 आए, 8 में से 6 घटाओगे कितना आएगा 2, और 2 से आपको 2 से डिवाइड करना होता है, 2 बहुत बेनिफिशियल हमारे लाइफ में, पिछले कुछ टाइम से जो हमने लेक्चर पढ़ा है सब 2 ही 2 हो रहा है, ठीक है। तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा तो कितनी वैल्यू आएगी यहाँ पे, 1 आएगी, ठीक है। 1 का मतलब क्या होता है, या तो आपके पास एक रिंग होगा या फिर उस कंपाउंड में क्या होने वाला है, डबल बॉन्ड। ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये जो कंपाउंड है इसमें, ये कंपाउंड में ring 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 plus double bond है या रिंग प्लस ट्रिपल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड है या कुछ नहीं है, तो ऐसा क्वेश्चन डिजाइन कर सकता है, ऐसे ऑप्शन आपको दे सकता है, इसमें कोई वो चीज़ नहीं है, आराम से दे सकता है, ठीक है। तो आपको ये आना चाहिए तभी आप कैलकुलेट कर पाओगे। अच्छा, घर के लिए क्वेश्चन आपको लिए जरा होमवर्क, जरा ये वाले क्वेश्चन आपको ट्राई खुद से करने हैं, बाइवेलेंट वाले, ठीक है। तो कैसे करने वो भी मैं बता दिया मैंने, सबके साथ यही करने वाले हैं। तो मैं यहाँ पे कुछ क्वेश्चन नोट कर दे रहा हूँ, वो आपको खुद से ट्राई करने हैं। जैसे कि मैंने लिखा C3H4O2, ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन क्या है, C7H8O2, इसको भी आपको सॉल्व करना है। Next question C6H4O2 and Cl2, हाँ इस पे हैशटैग मार देना, ये आपने सिखाया नहीं सर, ये नहीं करेंगे, ठीक है, मत करो। CO2, ठीक है। Next one C3O2, right, C3O2, good. ये क्वेश्चन है, आपको करने कौन से सर, करते तो कुछ नहीं है, आप भले दे दो, ठीक है। एक दो क्वेश्चन, तीसरा question and fourth question, right, इतना तो हो जाएगा, यही नहीं होगा ना, मैं भी सॉल्व कर देता हूँ। ये मोनोवैलेंट कंपाउंड है एक्चुअली, ये सिंगल बॉन्डिंग करते हैं। देखो यहाँ पे Cl2 है, बाइवेलेंट भी है, तो बाइवेलेंट को क्या करते हैं सर, हटा देते हैं, निकाल देते हैं, ठीक है। यही नहीं सिखाया अभी। O2 जितने जगह से सब हट जाएंगे, जनरली इसको केस 1 से कंपेयर करेंगे, फटाफट कैलकुलेशन कर देंगे, ठीक है। अच्छा, ये कंपाउंड बहुत आसान है, कैसे करना है सर, यहाँ पे ऑक्सीजन को आपने बताया हटा देते हैं, हटा देते तो क्या हो जाएगा, कार्बन बिना हाइड्रोजन के, पता है कौन सा कॉन्सेप्ट लिखने का, Cn+1। अगर किसी के पास थोड़ा सा दिमाग चल गया होता ना तो यहीं पे आंसर 2 मिनट 2 सेकंड के अंदर आ जाता। सर यहाँ हाइड्रोजन नहीं है, ऑक्सीजन को आप काउंट नहीं करोगे तो फार्मूला Cn+1 होता है, तो यानी कि कार्बन कितना है यहाँ पे, एक है, तो एक में एक जोड़ दो, 2।
ठीक है, कैसे कैलकुलेशन, सॉरी 1 ही डीबी आएगी इसकी, ठीक है। तो कैसे करना मैं बता देता हूँ कैसे डीबी आएगी। देखो यहाँ पे ऑक्सीजन को क्या करते हैं सर, काउंट ही नहीं करते, ठीक है, 1 डीबी नहीं आएगी, एक्चुअली आएगा 2। आप कैलकुलेशन करो, ऑक्सीजन को काउंट नहीं करेंगे। इसका सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कैसे डिजाइन करोगे सर, CnH2n + 2 से होता है, कितना आएगा, CH4 आएगा, आएगा। आप समझ में आया मैं क्यों 2 बोला? अब आया 4 आया यहाँ पे, 4 में से 0 घटाओगे कितना आएगा सर, 4 में से 0 घटाने में सर 4 ही आता है, ठीक है। अच्छा 4 आएगा, 4 को कितने से डिवाइड करना होता है सर, 2 से डिवाइड करना होता है, 2 से डिवाइड करना होता है तो 2 2 4 2 आया ना यहाँ पे, तो ये वैल्यू कितनी आ गई 2। जो आपने सर फार्मूला बताया था ना, अगर किसी कंपाउंड में हाइड्रोजन ना हो तो जो कार्बन के नंबर होते हैं ना उससे एक ज्यादा उसका डीबी होता है। देखो यहाँ पे हाइड्रोजन नहीं है, ऑक्सीजन काउंट नहीं करते, तो यहाँ पे कार्बन कितना है, 1 है, तो 1 में 1 जोड़ोगे कितना आएगा 2, वही डीबी आ गई यहाँ देखो। अगर वो भी नहीं समझ में आता तो आप इस फार्मूले का इस्तेमाल करो, तब भी डीबी 2 ही आएगी, ठीक है। आपके पास इतने मल्टी ट्रिक्स हैं, आप कुछ भी इस्तेमाल करो, बस आपको सीखना है। आप किसी भी मल्टी ट्रिक्स से आप इसको इस्तेमाल करके यूज कर सकते हो कि सर कौन सा डीबी आएगा। एक नहीं दो तीन है, एक तो ये है, एक बाजू में बड़ा वाला फार्मूला है, और मैंने जो सिखाया है वो तो है ही है आपके पास, ठीक है। तो विद इन अ सेकंड आप डीबी निकाल सकते हो, कोई एक्सक्यूज नहीं है। इस कंपाउंड को जरा ध्यान से देखो, क्या है इसमें, कुछ नहीं है। जरा देखो मोनोवैलेंट कंपाउंड आ गया actually C6H4O2Cl2। First of all sir आप जब भी बताए थे बाइवेलेंट कंपाउंड या ऑक्सीजन जैसे कंपाउंड आते हैं उसको इग्नोर कर देते हैं। जो मोनोवैलेंट कंपाउंड है यहाँ पे Cl2 लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है Cl2। जितने हैलोजन होते हैं ना, जितने हैलोजन होते हैं ना, उस हैलोजन को हटाओ, ये 2 नंबर कहां जोड़ दो हाइड्रोजन में, यानी मैंने क्या बोला C6H6। ये सर आप ये बोल रहे हो, ये करने के लिए बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो सर कि जो भी कंपाउंड है यहाँ पे, ये जो मोनो हैलोजन है, जो आपके पास हैलोजन है, मोनोवैलेंट कंपाउंड है, वो जितने हैं उनको हटा दो और जितने उनके नंबर है वो हाइड्रोजन में ऐड कर दो, यही बताया। इसको तो काउंट ही नहीं करते, बाइवेलेंट को मैंने बताया ना, बाइवेलेंट कंपेयर काउंट ही नहीं करते, इग्नोर कर दो, ठीक है। जैसे दूसरे को देख के आप इग्नोर करते हो ना, वैसे इग्नोर कर दो, मतलब है ठीक है, दिखेंगे नहीं, हम नहीं देखेंगे आपको, ठीक है, लेकिन इनको देखना पड़ेगा आपको, ठीक है। अच्छे हैं बहुत, क्लोरीन बहुत अच्छा आदमी है, ठीक है, अच्छा अच्छा कंपाउंड है, that is 2, ठीक है। और 2 को कहाँ ले जाएंगे सर, हाइड्रोजन में ऐड कर देंगे, तो C6H6 हो जाएगा। एक्चुअली बेंजीन जैसा दिखाई दे रहा है, कैसा दिखाई देगा बेंजीन। अब इस कंपाउंड को कहां से कंपेयर करेंगे, जनरल लैंग्वेज, केस 1 हाइड्रोकार्बन, क्या हो जाएगा, कितने हाइड्रोजन आएंगे, C6H क्या आ जाएगा 14, सॉरी 14 आएगा, ठीक है। 14 में से 6 जाएगा, कितना आएगा 8, 8 को 2 से डिवाइड करोगे 4, क्योंकि सर बेंजीन का आपने डीबी बताया था 4 होता है, और इस कंपाउंड का बेंजीन जैसा ही मॉलिक्यूलर फार्मूला है, तो जनरल से बात है कि 4 ही आने वाला है, ठीक है। यानी ये जनरल कंपाउंड कौन सा होगा, बेंजीन बनने वाला है, राइट। विद इन अ सेकंड आपने कैलकुलेशन कर दिया। ये with in a second calculation आप तभी कर पाओगे जब आपके पास बहुत सारी प्रैक्टिस होंगी, ढेर सारा प्रैक्टिस करोगे तो आपको ढेर सारा कैलकुलेशन आसान हो जाएगा, चीजें आसान होगी। तो जितना प्रैक्टिस करोगे उतना कंसिस्टेंसी आएगी, आप उस चीज़ को आसानी से टैकल कर सकते हो, बहुत आसानी से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है इसके। मिक्स जब प्रॉब्लम मैं कराऊंगा MS Chauhan book के, तो आपको ये सारे क्वेश्चन वहां पर मिल जाएंगे। उसके लिए आपको बेसिक्स बहुत अच्छे से आना चाहिए, क्योंकि बड़े बड़े फिगर होंगे, बड़े बड़े कंपाउंड होंगे, तो आप सोचोगे कैसे निकालेंगे, तो ऐसे निकालते जैसे मैंने कैलकुलेशन किया। और ये कब होगा, जब आपको बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कर लोगे, कंसिस्टेंसी एक लेवल पर आ जाएगी, आप पर डे 2 से 3-4 घंटे आप प्रैक्टिस करोगे तो ये चीज़ें आसान हो जाएंगी, राइट।
तो ये चीज आसानी से निकल गई। देखा कितना आसान था, कुछ नहीं किया, इसको इग्नोर करो, इसको देखो ही मत। मोनोवैलेंट अगर कंपाउंड है तो आप उसको ऐड कर सकते हो, ऑक्सीजन को क्या कर सकते हो आप, निकाल सकते हो। अच्छा सर, अगर आपके पास गलती से ट्राइवेलेंट आ जाए तो क्या करेंगे, उसके लिए भी काम है। अगला वही हम डिस्कस करने वाले हैं कि अगर गलती से ट्राइवेलेंट आ जाए ऐसा कंपाउंड, उसका dou कैसे निकालेंगे सर, आप वो बताओ। कितने dou निकाल दिए अपने। नॉर्मल हाइड्रोकार्बन में डबल बॉन्ड आ जाए, ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो उनके डीबी निकाल सकते हैं, बहुत आसान है। एक जनरल फार्मूला, ये तो यूनिवर्सल ट्रूथ है, ये तो लगेगा ही, लेकिन इसमें टाइम कंज्यूम होगा। अगर बहुत बड़ा फिगर आ गया ना, अगर कुछ ऐसा कुछ आ गया C7H8N2O4, तब तो हो गया, ठीक है। आप कैसे करोगे, बहुत बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी। तो बस वही फार्मूला मैं बताने वाला हूँ। देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन है, इसके तब देखना नहीं है, आप ऐसे अगर आए तो ऐसे कर लेने का, ठीक है, साइड में देखने का। नाइट्रोजन आ गया, अब करना क्या है इन भाई साहब के साथ, क्या करना होता है वो चीज़ हम डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि नाइट्रोजन ट्राइवेलेंट कंपाउंड है और उनका क्या कैसे डीबी निकालेंगे हम वो एक एक करके डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे। चलो ठीक है, तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं कैसे, ठीक है। तो एक एक करके हम डिस्कस करने वाले हैं। लास्ट टॉपिक है आपका ट्राइवेलेंट कंपाउंड के साथ। तो विद इन अ सेकंड आप कैलकुलेशन तभी कर पाओगे जब आपके पास कंसिस्टेंसी परफेक्शन होगा। और वो कब आएगा, वो केवल और केवल प्रैक्टिस से आएगा, एक्सक्यूज से नहीं आता है। एक्सक्यूज पूरी लाइफ बनाते रहोगे, पूरी लाइफ ऐसे एक्सक्यूज में निकल जाएगी, कुछ नहीं कर पाओगे, कुछ हासिल होने वाला नहीं है। ये टाइम में निकल जाएगा, आप टाइम खराब कर रहे हो। तो एक्सक्यूज नहीं बनाना आपको, केवल क्या करना है, प्रैक्टिस। अपने आप को चीट मत करो, अपने आप से चीट भी मत करो, अदरवाइज ये NEET JEE सब केवल जलसे हैं, केवल देखने के लिए, बाकी कुछ नहीं होने वाला इनसे, ठीक है। मान लो मैंने एक कंपाउंड लिखा C3H9N, यहाँ पे आप केवल सीखने के लिए आए हो, बहुत आसान सा कंपाउंड है, मैंने लिख दिया इसे, ठीक है। करना कुछ नहीं, केवल ट्रिक्स आप इस्तेमाल करो, आपको अपना दिमाग भी नहीं लगाना है। अगर आपको गलती से नाइट्रोजन कहीं दिख जाए ना, तो इसको तो यहाँ हटा दो, ट्राइवेलेंट कंपाउंड इसको यहाँ से हटाओ और एक हाइड्रोजन को भी हटा दो, ये यही करना है आपको, ठीक है। तो अगर हाइड्रोजन हटा देंगे तो क्या फार्मूला बनेगा, C3H8 बनेगा। बनेगा कि नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा सर। यहां से आप इसको खा गए और यहां से एक हाइड्रोजन को भी लेके चले गए, तो C3H8 क्या करना है सर, केस 1 बहुत आसान है। एक बार केस 1 को कंसिस्टेंटली सॉल्व करते जाओ, करते जाओ, करते जाओ। C3H8 आया, कैसे करेंगे सॉल्व सर? बहुत आसान है, जनरल फार्मूला C3 3 2 जा 6 प्लस 2 कितना होता है, 8 होता है, ठीक है। 3 2 जा 6, बहुत सिंपल से, 3 3 3 3 6 7 8, ठीक है। 3 2 जा 6, 6 प्लस 2 CnH2n plus 2 लगाओगे ना, जनरल फार्मूला क्या आएगा, वही आएगा। सर यहाँ दोनों एकदम सेम हो गए, अच्छी बात है, सेम हो गए। डीबी कितना आएगा, 0। कैसे, 8 में से एक डिफरेंस लेते हो आप ना, 8 में से 8 घटाओगे कितना आएगा, 0 आएगा। 0 को 2 से डिवाइड करोगे कितना आएगा, कुछ नहीं आएगा, मतलब 0 आएगा, ठीक है। और जिस कंपाउंड का डीबी 0 हो जाता है उसमें सारे सिंगल बॉन्डेड होते हैं। क्या बॉन्डेड होते हैं, सिंगल बॉन्ड होते हैं, उसमें ना तो डबल बॉन्ड होता है, ना तो ट्रिपल बॉन्ड होता है, ना तो उसमें रिंग होता है। अगला कंपाउंड मान लो लिखा मैंने C2H3N, sir N को हटा देते हो आप और वहां से बोलते हो कि फिर एक हाइड्रोजन भी हटा दो, तो फॉर्मूला क्या बनता है, C2H2। इसमें आपको पता है ट्रिपल बॉन्ड होता है, जनरल फार्मूला एसिटिलीन है, ये कंपाउंड आप हाइड्रोकार्बन पढ़ चुके हो क्लास 11 में, एसिटिलीन है, फिर भी निकाल लेते हैं। इसका जनरल फार्मूला क्या आएगा, C2H 2 2 जा 4 प्लस 2 6 आएगा। 6 में से 2 माइनस करोगे कितना आएगा, 4। 4 को 2 से डिवाइड करोगे कितना आएगा, 2। और 2 का डबल बॉन्ड का मतलब क्या होता है, एक ट्रिपल बॉन्ड आने वाला है। 2 का मतलब क्या है, उसमें एक ट्रिपल बॉन्ड आने ही वाला है, यानी कि C triple bond C बनेगा। कंपाउंड कैसा होता है, ऐसा होता है, विद इन अ सेकेंड आप इसको फटाफट फटाफट कैलकुलेट कर दे रहे हो। अगर आप वो परफेक्शन आ जाएगा ना तो आप कंपाउंड देख के बता दोगे कि किसमें कितना डबल बॉन्ड होगा, कितने डबल बॉन्ड होंगे, कितने सिंगल बॉन्ड होंगे। आपको अगर ऐसा कोई कंपाउंड बना के दे दिया जाए ना, जैसे कि मान लो मैंने एक कंपाउंड डिजाइन कर दिया, आप वो हाइड्रोकार्बन दे दिया जाए, स्ट्रक्चर दे दिया जाए, नॉर्मली आपको स्ट्रक्चर दे दिया जाता है, ये जनरली बहुत कम ही आता है पेपर में, कई बार पूछ लिया जाता है, बट आपको अगर कहीं मान लो ऐसे स्ट्रक्चर दे दिया जाए तो आप वहाँ पे with in a second calculate कर सकते हो कि कितना उसका डीबी हो सकता है, ठीक है। ऐसे अगर मान लो कोई स्ट्रक्चर बना के दे दिया जाए तो आप विद इन अ सेकंड आप उसके डीबी को कैलकुलेट कर सकते हो, उसमें कोई टाइम नहीं लगेगा। आपको बता रखा है डबल बॉन्ड की डीबी कितनी होती है, कितनी रिंग की होती है, बस काउंट करते चले जाओ। सिंगल बॉन्ड की कोई डीबी होती नहीं, जीरो होती है, सिंगल बॉन्ड से आपको कोई मतलब लेना देना है ही नहीं। तो कितना भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हो, कितना भी कैसा भी डिजाइन हो, आपका अगर कोर कॉन्सेप्ट एकदम मजबूत है ना तो बिल्डिंग बहुत अच्छी बनती है, ठीक है। अगर आपका बेस बहुत अच्छा है ना तो बिल्डिंग कितनी भी मालिक हो आराम से टिकती है, बहुत ज़्यादा दिन तक टिकती है, ठीक है, बहुत लंबा जाती है, ठीक है। तो इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हो। आपको मैं कुछ एग्जांपल और दे देता हूँ जो triple bond monovalent triple bond वाले हैं वो आपको सॉल्व करने, इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं करना, यही प्रैक्टिस करना है बार बार जो मैंने बोर्ड पे क्वेश्चन लगे। मान लो आपको एक प्रॉब्लम है C6H7, ठीक है, C6H7N करना है। नेक्स्ट प्रॉब्लम है C7H9NO करना है। ये आपको दो प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, बस बहुत आसान है सॉल्व करने के। मैं तो बता चुका हूँ आपको क्या करना है, सारी चीज़ें मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी, सब कुछ बता दिया, एग्जाम्पल कर दिए। अब आपकी करने की बारी है, ठीक है। करना क्या है, वही जो मैंने अभी कुछ देर पहले सिखाया कि क्या करना होता है। और दूसरी चीज़ आपको ये भी पता होना चाहिए कि अगर मान लो किसी में एक डीबी आता है तो उसका या तो एक रिंग बनता है या तो उसमें एक डबल बॉन्ड बनता है। अगर 2 डीबी आए तो या तो उसका एक रिंग बनेगा या तो उसमें एक ट्रिपल बॉन्ड आने वाला है या फिर उसमें दो डबल बॉन्ड आएंगे। अब कैसे पता दो रिंग आएंगे, सॉरी यहाँ पे दो रिंग आएगा। अब एक रिंग से कितना डीबी आता है सर, एक। अगर दो रिंग बनाएंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो। रटने की जरूरत नहीं ना, रटना मत, दो लाना है तुम्हें सर, दो रिंग बना दो। अगर किसी कंपाउंड की 2 डीबी आ रही है तो इसमें मतलब दो रिंग बना दो, एक रिंग से एक आएगी तो दो रिंग से कितनी आएगी, दो आएगी। ट्रिपल बॉन्ड सर, एक ट्रिपल बॉन्ड लगा दो, एक ट्रिपल बॉन्ड से अकेले डीबी दो आ जाती है सर। यहां से दो डबल बॉन्ड लगा दो, एक डबल बॉन्ड से एक डीबी आएगी तो दूसरे डबल बॉन्ड से दूसरी डीबी आएगी, तो दो का कॉन्सेप्ट पूरा हो गया। तीन, तीन का मतलब क्या होता है सर, तीन रिंग लगा दो, एक रिंग से एक तो तीन रिंग से कितनी, 3 डीबी आएगी। अच्छा दो रिंग एक डबल बॉन्ड, दो रिंग से आपकी क्या क्या आएगा, 2 डीबी आएगी, एक डबल बॉन्ड से आएगा। रटने की जरूरत नहीं, आप अपने हिसाब से बना लो, प्रोबेबिलिटी आप खींचो इसकी, ठीक है। मान लो मैंने ये बनाया, अब मैं क्या कर रखता हूँ, एक रिंग एक ट्रिपल बॉन्ड बना दूं, एक ट्रिपल बॉन्ड से कितनी डीबी आएगी, दो, एक रिंग से कितनी आएगी, एक, 2 + 1 कितना हो गया, फुलफिल हो गई कंडीशन। नेक्स्ट वन सर, तीन डबल बॉन्ड लगा डालो, एक डबल बॉन्ड से एक डीबी, तो तीन डबल बॉन्ड से कितनी आएगी, 3 डीबी आ जाएगी, फुलफिल हो गई कंडीशन। और कुछ खींच सकते हो क्या, और भी ट्राई कर सकते हो। अगर मान लो, ठीक है, वन रिंग हो गया, one double one triple bond, दो रिंग हो गए, एक डबल बॉन्ड हो गया, तीन रिंग हो गए, वन रिंग हो गया, वन। अब एक यहाँ पे एक काम और कर सकते हो, एक डबल बॉन्ड ठीक है, एक डबल बॉन्ड हो सकता है एंड एक ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है, ठीक है, ये भी कर सकते हैं अपने, ठीक है, एक डबल बॉन्ड हो सकता है और एक ट्रिपल बॉन्ड हो सकता है। एक डबल बॉन्ड से एक डीबी और ट्रिपल बॉन्ड से कितने आएगा, दो, 2 + 1 कितने हो गए, 3। इतनी पॉसिबिलिटीज नॉर्मली आ जाती है आपके, इतने आइसोमर आप कनेक्टेड कर सकते हो। अगर मान लो किसी में 4 आए तो 4 के तो बहुत सारे पॉसिबिलिटीज हो जाएंगे, लेकिन उसमें सबसे जो स्टेबल वाला पार्ट होता है जो बेंजीन, जिसमें 3 डबल बॉन्ड होंगे और एक रिंग भी आ जाती है, ठीक है। पॉसिबिलिटीज आपको कनेक्ट करना है। सर उसमें 4 रिंग भी तो आ सकते हैं सर, एक ट्रिपल बॉन्ड 2 डबल बॉन्ड का कॉन्सेप्ट आ सकता है, ठीक है, या अलग अलग 2 रिंग 3 रिंग के साथ एक डबल बॉन्ड लगा सकते हो, मतलब बहुत सारे कॉन्सेप्ट हो जाते हैं। अगर मान लो 5 आ जाए तो 5 का मतलब कैसे कनेक्ट करते हैं सर, 5 को 4 + 1 में ब्रेक करो। 4 + 4 का मतलब क्या होता है, एक बेंजीन रिंग बनेगा पक्का, और 1 का मतलब क्या होता है, या तो उसके साथ सप्लीमेंट्री एक रिंग लगाओगे या फिर आप उसके साथ क्या लगाओगे, डबल बॉन्ड लगाओगे। 5 5 5 को 4 + 1 लिख सकते हो ना, तो 4 का मतलब होता है बेंजीन, आपको बेंजीन बनाना है क्योंकि वो स्टेबल होता है। 1 का मतलब एक ये बना रखा है मैंने, 1 का मतलब ये, अगर मान लो 6 आ जाए तो 5 बाद अगर किसी का, हालांकि इतना नहीं आने वाला है, 6 7 8 ऐसा कुछ नहीं आता। अगर मान लो 6 आ गया तो 6 को 4 + 2 में तोड़ सकते हो, तो 4 का मतलब एक बेंजीन रिंग, 2 का मतलब ये सामने लिखा हुआ है, इतनी पॉसिबिलिटीज है। अगर मान लो आपके पास 7 आ जाए तो 4 + 3, 4 का मतलब एक बेंजीन रिंग, 3 का मतलब इतनी पॉसिबिलिटीज, ठीक है, एंड 8 का मतलब है 4 + 8, यानी 2 बेंजीन रिंग आ जाएगा, लो, ठीक है, 2 बेंजीन रिंग नॉर्मली ये जनरलाइज केस है सारे, तो इतना ये पॉसिबिलिटीज रहती ही रहती किसी कंपाउंड में। अगर ऐसा कुछ है तो ये आप कर सकते हो 4 + 2 में, है ना। 4 + 2 का अगर फिगर डिजाइन करना चाहो तो एक फिगर ऐसा भी आ सकता है, इसका डीबी सॉरी यहाँ नहीं दिखाई देगा आपको, यहाँ मैं बना दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे ध्यान सकती है, जैसे कि मैं यहाँ पे ये कनेक्ट किया, ये आ गया, ये डीबी कितनी आ गई सर, 4 इसकी हो गई, एक डबल बॉन्ड यहाँ से आया, एक बड़ा कंपाउंड और खींच दूँ, ये कितना हो गया, 4 + 2 6। तो इस तरह से कंपाउंड आपके बनाए जा सकते हैं, ऐसा कुछ जरूरी नहीं है। 4 यहाँ से आएगा, एक डबल बॉन्ड यहाँ लगा हुआ, एक डबल बॉन्ड यहाँ, तो 4 + 2 और भी इसकी वही पॉसिबिलिटीज होती है। तो जनरलाइज केस है, ये आपको पता होनी चाहिए नॉर्मली। तो जब आपको कोर पता होगा तो आप देख करके कंपाउंड को जज कर सकते हो कि किसका कितना डीबी होगा। तो इस तरह से कंपाउंड नॉर्मली आते हैं, इससे ज़्यादा कुछ पूछा नहीं जाता। जनरली आपको क्या बनाएगा, अजीब सा स्ट्रक्चर देंगे, बड़ा सा स्ट्रक्चर देते हैं, स्ट्रक्चर में कई चीज़ों को कंडेंस फॉर्म में दे दिया जाता है, कुछ चीज़ें एक्सपेंड करके देगा, कई बार रिंग में सर्कल बना देंगे तो रिंग को भी आपको ढंग से देखना होता है, कई बार पायरिन बोल सकते हैं, पेनेंथ्रीन दे सकते हैं, एंथ्रासीन दे सकते हैं, ठीक है, इस तरह के कंपाउंड दिए जाते हैं। जैसे मैंने रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ किए थे ना, जो बड़े बड़े, उस रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर में आप क्या करना, उन सारे स्ट्रक्चर को तो रिजोनेटिंग आप निकालना, फिर उन्हीं रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर की आप क्या निकालना, डीबी निकाल लेना, वो भी तो एक प्रॉब्लम है, वो भी प्रॉब्लम सॉल्व कर लेना, उससे भी डीबी आप कैलकुलेट कर सकते हो। तो बड़े बड़े जो स्ट्रक्चर मैंने बना रखे थे उसके आप डीबी भी निकालना, जो रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर का मैंने पार्ट वीडियो विद इन सेकंड आप नंबर ऑफ रेजोनेंस खींचते हो ना, नंबर ऑफ रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बनाते हो, तो आप वहां से ये चीज़ भी कर सकते हो। तो ये चीज़ आप वहां से भी करने की कोशिश करना। तो ये चीज़ इतना था। अब ऐसे वन बाय वन आपको कॉन्सेप्ट में बताता जाऊंगा, जैसे कि ऑर्गेनिक कंपाउंड में यहाँ से क्वेश्चन जनरली आ ही जाते हैं, इससे आप ये जज कर सकते हो कि कितने नंबर ऑफ आइसोमर या कितने नंबर ऑफ डबल बॉन्ड या कितने रिंग बनेंगे, कितने ट्रिपल बॉन्ड आ जाएंगे, कितना किसके साथ कैसा कैसा कॉम्बिनेशन होता है, ये सब आप आसानी से जज कर सकते हो। कुछ नहीं है, बहुत आसान है, केवल करना क्या होता है, आपको प्रैक्टिस करना होता है, वो आपको करना है, मुझे नहीं करना, ठीक है। मैं आपको अच्छा स्विमर बना सकता हूँ, तैराक समझते हो, तैरने वाला, जो समुद्र में भी तैरते हैं, नदियों में तैरते हैं, झील में भी तैरते हैं, अच्छा तैराक बना सकता हूँ। मैं खुद नहीं तैरना, मुझे आपको तैरना, ठीक है। और उसके लिए क्या करना होता है, तैराक कितना भी अच्छा क्यों ना हो, अगर उसको समुद्र की गहराई नहीं पता है ना तो डूब जाता है। अगर एक भी बार टाइड्स आया तो अंदर चला जाएगा और फिर ऊपर कभी नहीं आएगा। तो समुद्र का गहराई का पता लगाना बहुत ज़रूरी है। तो गहरा कितना समुद्र है अगर वो आप पता कर लोगे तो आसानी से आप तैर जाओगे, क्योंकि आपको पता रहेगा ना कहाँ डूबना है कहाँ नहीं, कैसे बचा जाएगा, टाइड्स आएंगे तो कैसे बचेंगे। तो ये सारे वही है, वैसा कुछ समझ लो बस, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ है, तो ये चीज़ आपको तभी आएगी, मैं बार बार बोल रहा हूँ, केवल प्रैक्टिस होता है। आपके पास प्रैक्टिस के लिए 2-3 घंटे 3 घंटे सफिशिएंट है। अगर आप एक एक टॉपिक वाइज ऐसे प्रैक्टिस करते जाओगे ना तो कॉन्सेप्ट को क्या कहीं पे नोट डाउन करते जाओ, एक नॉर्मल सी कॉपी विद इन सेकंड आप फटाफट फटाफट नोट कर सकते हो, एक नॉर्मल आपका नोट्स बन जाएगा जो लास्ट टाइम के 2-3 दिन पहले आप रिविजन करते हो वो आपके पास बहुत ही काम आने वाला है। तो वो चीज़ आपको करना है, राइट। तो बाकी चीज़ें मैं बताता ही रहूँगा, शॉर्ट ट्रिक्स बताता रहूँगा। इसके बाद शायद मैं टाटोमिर्जम या कुछ भी टाटोमिर्जम का मैं देख लेता हूँ कि कौन से कंटेंट ज़्यादा वेटेज वाले हैं और कौन से ज़्यादा लास्ट 15 ईयर्स में पूछे जा रहे हैं। Then all content कैसे निकलता है, optical activity without chirality, without chirality भी बहुत क्वेश्चन आते हैं। कायरलिटी तो ठीक है, एक बहुत ट्रेड था जो पहले 10 साल पहले बहुत पूछा जाता है। अब विदाउट कायरलिटी ऑप्टिकल एक्टिविटी कैसे चेक करते हैं, या number of geometrical isomer, allene system, cumulene system, right, या फिर cyclo compound, pyrene, spirenes compound, ठीक है, स्पायरेंस कंपाउंड सॉरी, उस पर कैसे निकाले जाते हैं वो भी उस पर भी वीडियो बनाएंगे। इन सब पे बहुत ट्रेडिशनली क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उसके बाद हम कुछ रिएक्शंस करेंगे, उन रिएक्शन पे भी हम वन बाय वन शॉर्टकट्स कैसे उनके ऑर्डर डिसाइड करते हैं, कौन सा इलेक्ट्रोफाइल कौन सा न्यूक्लियोफाइल है, कौन सा चार्ज न्यूक्लियोफाइल है, कौन सा न्यूट्रल न्यूक्लियोफाइल है, कौन सा न्यूट्रल इलेक्ट्रोफाइल है, कौन सा चार्ज इलेक्ट्रोफाइल है, कैसे कंपेयर करेंगे उनकी stability and many more, acidity and basicity also, SIR क्या होता है, शॉर्ट फॉर्म फटाफट फटाफट विद इन सेकंड कैसे कैलकुलेशन करते हैं, गुआनाडीन कैसे ज़्यादा एसिडिक होता है, कौन से कितना ज़्यादा बेसिक होता है, रिएक्शन कैसे परफॉर्म होती है, conjugated resonance and extended resonance में कौन ज़्यादा प्रॉबेबल होता है, ये सब मल्टी क्वेश्चंस होते हैं। रैपिड फायर में अपने जरूर करेंगे, एक वीडियो में बनाऊंगा, उसे बहुत सारे क्वेश्चन होंगे, आपको वहाँ पे पता चल जाएगा, आप अपने आप को स्किल्स को आप वहाँ पे जज कर सकोगे। उससे पहले आपको कोर कॉन्सेप्ट पता होनी चाहिए। तो आज का सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है, तब तक के लिए bye bye and take care, enjoy करते रहिए और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।